स्क्रीन पे जो ये छोटा सा देश आपको दिख रहा है मालदीव, मालदीव को फिच ने रेटिंग करके बता दिया है कि ये कबाड़ में चला गया। अब इसके बाद एक बड़ा खुलासा हो गया है। मालदीव के राष्ट्रपति ने भीतर भीतर ऐसा क्या किया है कि संसद में हंगामा मच गया है। जानेंगे क्या है मामला। वहीं दूसरी तरफ अब यूएन ने भारत के लिए एक बड़ी मुश्किल खड़ी कर दी है। भारत के 900 सैनिकों की जान खतरे में है। जियोपॉलिटिक्स में बहुत कुछ चल रहा है। हमेशा की तरह CIS news network के इस एपिसोड में जानने को मिलेगा बहुत कुछ। आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से। जहां तक बात है मालदीव के इकोनॉमी की, तो मालदीव की इकोनॉमी खस्ता हाल हो चली है। और इस चीज़ को लेकर जब मालदीव में नए नए राष्ट्रपति आए थे तभी इन्हें बता दिया गया था कि जिस तरीके से आपने कर्जा लिया है, ये कर्जा अब आपके लिए सबसे बड़ा संकट बनकर आ रहा है और ऐसे में आप ज़्यादा लंबा नहीं टिक पाओगे। कर्ज की बात IMF ने भी कह दिया था और वहीं वर्ल्ड बैंक ने भी कह दिया था। स्क्रीन पर आप देख सकते हैं, मालदीव को लेकर वर्ल्ड बैंक ने कहा था कि यहाँ फाइनेंशियल चैलेंजेस है और यहाँ हाई डेप्ट रिस्क है, यानी कि कर्जे का बहुत ज़्यादा रिस्क है, ये वापस कर पाएंगे ये कहना बहुत मुश्किल है। सिर्फ वर्ल्ड बैंक ने ही नहीं, वर्ल्ड बैंक के बाद फिच ने भी इनकी रेटिंग को गिरा दिया। CC+ से इनकी रेटिंग को गिराकर B- कर दिया गया, मतलब एकदम से जंक में भेज दिया गया। इनकी इस रेटिंग का मतलब है यहाँ की अर्थव्यवस्था बहुत खतरनाक है और इस लेवल पर है कि यहाँ दिक्कतें अभी लंबे समय तक रहेंगी। अब एक चीज़ तो श्योर हो गया कि मालदीव बड़े संकट में फंस चुका है, पर इन सब के बीच में क्या हो रहा है, राष्ट्रपति मोहम्मद मुइजू अपने ही देश में कुछ ऐसा कर रहे हैं जिससे कि ये संकट और ज्यादा बढ़ जाए। स्क्रीन पर जो ये आर्टिकल है, इस आर्टिकल में ये कहा जा रहा है कि मुइजू सबसे पहले ये इन्होंने कहा था अपने भाषण में कि मैं जब राष्ट्रपति बन जाऊंगा तो राजनीतिक पदों पर और नियुक्तियां रोकूंगा, और अपने ही वादा को इन्होंने तोड़ दिया है। 5 फरवरी को अपने पहले राष्ट्रपति संबोधन में मुइजू ने कहा था कि देश में राजनीतिक पदों में वृद्धि नहीं की जाएगी। उन्होंने तब कहा था कि सरकारी खर्चे को कम करने के लिए उनकी सरकार ने राजनीतिक पदों पर और नियुक्तियां नहीं करने का फैसला किया है। मालदीव के मीडिया पोर्टल अधाधु के अनुसार मोहम्मद मुइजू के वादे के बाद भी उनकी सरकार में जमकर राजनीतिक नियुक्तियां की गई है। फरवरी में मुइजू ने कहा था कि सरकार की योजना देश की इकोनॉमी को सुधारने, कर्ज और राजकोष की स्थिति को एक परमानेंट लेवल पर लाने की और सुधार करने की जरूरत है। पर यहाँ पर देखने को मिल रहा है कि यहाँ मुइजू ने चुपके चुपके कहा जाता है कि 2000 जहाँ 700 नियुक्तियां थी 2000 नियुक्तियां करी है। और जब इनके विपक्षी पार्टी ने कहा कि चलो हमें संख्या बताओ और हम संसद में इस पर बहस करेंगे, आखिरकार इतने राजनीतिक पदों को क्यों भरा गया है, अगर हम ऐसा भरते हैं तो हमें बहुत ज्यादा खर्चा लगेगा जो बिल्कुल भी सही नहीं है, फिर भी हम ऐसा क्यों कर रहे हैं। इस पर इस प्रस्ताव को पारित ही नहीं होने दिया गया, क्योंकि यहाँ पर मुइजू बहुमत में है और बहुमत में होने की वजह से ये चीज पारित नहीं हुई। पर आपको बता दूं, पारित हो या ना हो, इस वक्त स्थिति ऐसी आ गई है कि स्क्रीन पर आप देख सकते हैं इनके मंत्री चाइना के बैंकों के चक्कर लगा रहे हैं कि आप हमें पैसे दे दीजिए, इस रेटिंग से हमें उबारने की कोशिश करिए। अब चाइना के लिए क्या है कि पहले से वो कर्जे दे चुका है और कर्जे किस लेवल पे देता है इसका अंदाजा आप ऐसे लगाइए। यूरेशियन टाइम्स की एक खबर को देख सकते हैं जिसमें कहा जा रहा है कि चाइना के पास ना अब एक पूरी की पूरी कंट्री है, इतना कर्जा इन्होंने दिया है लाओस, जिस कर्जे को वो चुका ही नहीं पाएंगे, इस तरह की चीजें की है। और उसके बाद जो देश होता है वो विवश हो जाता है अपने आप को सरेंडर करने में। यही चीज यहाँ पर दिख रहा है। कहा जा रहा है कि लाओस ने 18 साल में जिस तरीके से अपने आप को चाइना को गिरवी रखते रखते इतना ज्यादा कर्जा कर लिया कि अब उसके लिए बड़ी मुश्किल खड़ी हो गई है, वैसा ही कहीं मालदीव का भी हाल ना हो, पहले से ही कर्जा बहुत ज्यादा है। अब मन में अगर आपके ख्याल आता है कि भारत के लिए तो ये बड़ी मुश्किल हो जाएगी, अगर चाइना यहाँ एंट्री ले लेगा तो भारत किस किस के कर्जे को चुकाए, पहली बात। दूसरी बात ये, भारत को खुद सशक्त होना होगा। इन देशों का कोई भरोसा नहीं है, इन्हें बचा भी लो, इन्हें कर्जा चुका भी दो तो भी ये फिर जाकर वहीं जाकर मिलेंगे। इससे बेहतर है कि अपनी सामरिक शक्ति, अपनी रणनीतिक शक्ति और अपने ताकत को इतना ज़्यादा बढ़ा लो कि इस तरीके के देश आपको ब्लैकमेल न कर पाएं। खैर, जहाँ एक तरफ ये सब कुछ चल रहा है मालदीव के अंदर, तो वहीं दूसरी तरफ स्क्रीन पर एक बॉर्डर देख रहे हैं आप। इस बॉर्डर को कहा जाता है यूएन का ब्लू लाइन, और ये ब्लू लाइन कहाँ पर है? लेबनान और इजराइल के बीच में। अगर आप देखेंगे ना, स्क्रीन पर देख रहे हैं, दो झंडे हैं और बीच में एक ड्रम रखा हुआ है और उस पर लिखा हुआ है यूएन। यूएन का ये एक बॉर्डर है, ब्लू लाइन बॉर्डर है, जो लेबनान को इजराइल से अलग करता है, क्योंकि एक समय इजराइल ने लेबनान के बड़े हिस्से को कब्जा लिया था। तो यूएन की पीस कीपिंग फोर्स यहाँ पर आई थी और इन्होंने इस हिस्से पर एक बॉर्डर बना दिया कि तात्कालिक चलो लड़ाई नहीं होगी। लेकिन लेबनान में जो समूह है हिजबुल्लाह, जिसको कहा जाता है कि इसे समर्थन प्राप्त है ईरान का, वो क्या करता है, बॉर्डर के ऊपर से रॉकेटों की बारिश कर देता है। अभी हाल ही में इजराइल ने एक्शन लिया जिस पर उसके टॉप के कमांडर मारे गए। जब टॉप के कमांडर मारे गए तो बदले में उसने भी 200 रॉकेटों को दागना शुरू कर दिया। अब यूएन यहाँ पर ये कह रहा है कि ये जो इलाका है, इस इलाके में एक फुल स्केल वॉर रखा हुआ है। अब आपको लगेगा मैंने तो पिछली खबर में ये कहा कि हमास के साथ समझौता हो रहा है, फिर ये क्या हो रहा है? ऐसा लग रहा है जैसे हमास के साथ समझौता होकर लेबनान के साथ यहाँ पर जंग शुरू होगा। पर क्यों, क्या इस पे क्या कारण है? कारण है और बहुत बड़ा कारण है। कारण क्या है कि लेबनान ने हाल के दिनों में एक वीडियो फुटेज रिलीज किया था। जो इस चैनल के रेगुलर व्यूअर हैं उन्हें ये न्यूज जरूर पता होगी। संक्षिप्त में मैं बताऊं तो इस वीडियो में इजराइल के हाइफा पोर्ट से लेकर जितने भी महत्वपूर्ण संस्थान से सबको दिखाया गया और कहा गया कि हमने ड्रोन से शूट किया था, हम चाहते तो आराम से आपके अंदर बारिश कर सकते थे बमों की और आपके लिए मुश्किल खड़ी कर सकते थे। इस वीडियो के बाद हिजबुल्लाह को लेकर इजराइल के मन में ये बात बैठ चुकी है कि आगे हो सकता है हिजबुल्लाह हमास से ज़्यादा खतरनाक हमारे लिए साबित हो। अब ऐसे में इन्होंने यहाँ पर हमला करने की सोची है। कहा जा रहा है कि इजराइल के सैनिक यहाँ हिजबुल्लाह से लड़ने के लिए अब तैयारी कर रहे हैं। हिजबुल्लाह भी लगातार कुछ न कुछ रॉकेट दाग रहा है, पर यहाँ जो यूएन की पीस कीपिंग फोर्स है, इस फोर्स में 901 भारतीय सैनिक हैं और ये भारत के लिए एक बड़ी टेंशन वाली बात है। अगर यहाँ एक फुल स्केल वॉर शुरू होता है तो फिर भारतीय सैनिकों का क्या होगा? क्या भारतीय सैनिक वहाँ से हटाए जाएंगे या फिर ये वहीं रहेंगे? बहुत सारे यूएन के सैनिक इजराइल हमास युद्ध में भी प्रभावित हुए हैं। क्या यहाँ पर कुछ चीजें ऐसी होंगी? वैसे आपको क्या लगता है इन सब मामले में आपकी क्या राय है? कमेंट कर जरूर बताएं। जल्द मिलते हैं अगली वीडियो में नई खबर के साथ।